दोस्तों, बहुत दिन से मन में एक इच्छा थी आप लोगों के साथ जुड़ने में, आपकी और अपनी सोच को शेयर करने की, नई जानकारियों और समाज के नई चुनौतियों के बारे में इस चैनल के माध्यम से आप लोगों से डिस्कस करने की। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलते चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारी अभिव्यक्ति के नाम पे हिंसा और उत्पात ही क्यों? क्या हमारा संविधान हमें अलाउ करता है ऐसा करने के लिए? इसके बारे में हमारा संविधान क्या कहता है, एक बार उस पर नज़र डालते हैं। अनुच्छेद 14 से लेके 32 के बीच मूल अधिकारों का प्रावधान किया गया है। इसके तहत समानता का अधिकार दिया गया है, यानी कानून के सामने सबको सब हर कोई बराबर है। हर लिंग से, कोई सी लिंग से हो, जाति हो, धर्म हो या फिर किसी क्षेत्र से हो, किसी भी आधार पे किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किए जाने का प्रावधान है। साथ ही हमें राइट टू freedam यानी अभिव्यक्ति का अधिकार भी मिला हुआ है। इसके तहत कोई भी शख्स कानून के दायरे में रह के धरना प्रदर्शन या फिर भाषण आदि दे सकता है। अगर आपको लगता है कि आपके साथ कुछ अन्याय हो रहा है या आपको कहीं पे सताया जा रहा है, चाहे आप किसी भी धर्म के क्यों ना हो, अगर आपके धर्म के साथ या आपके चाहे वो किसी भी धर्म का क्यों ना हो या किसी और तरीके से उसके ऊपर कोई भी अगर अत्याचार होता है, तो हमारे संविधान के अनुच्छेद 19 ए के तहत विचार अभिव्यक्ति का अधिकार है। इसके तहत कोई भी नागरिक अपनी आवाज़ उठाने के लिए धरना प्रदर्शन कर सकता है। लेकिन आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, यह धरना प्रदर्शन कानून के तहत होना चाहिए। या अगर दोस्तों हम आपको आपको लगता है कि आपके जो मौलिक अधिकार है उसका उल्लंघन हो रहा है, तो आपके मौलिक अधिकार के उल्लंघन के मामले में हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खड़खड़ाया जा सकता है। अधिकारों के लिए आवाज़ उठाना, टोका टाकी करना और अपनी बात को लोकतांत्रिक तरीके से शांतिपूर्ण सरकार के सामने या कोर्ट के सामने रखना, यही तो हमारे लोकतंत्र की विशेष पहचान है। यही तो पूरी दुनिया में हमें अलग बनाता है। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इस संदर्भ में हमारे जो हमारा जो माननीय न्यायालय है, एक फैसला दिया था तेईस जुलाई 2018 को। एक उसने वहाँ पे कुछ जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन की इजाज़त देते, देते हुए अथॉरिटी से कहा था कि वह इस बात को सुनिश्चित करें कि धरना प्रदर्शन के दौरान वहाँ रहने वाले किसी भी शहरी को कोई तकलीफ नहीं होगी, उसका जो मौलिक अधिकार है वो प्रभावित नहीं होगा। और माननीय न्यायालय ने 9 अगस्त 2018 को दिए अपने फैसले में भी कहा था, प्रत्येक नागरिक को शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन करने और अपने विरोध, अपना जो विरोध है उसको जताने का अधिकार है। लेकिन आपको बत, दोस्तों बताना चाहूँगा कि कोर्ट ने क्लियर किया था कि लेकिन हिंसा या हिंसित की हिंसा या हिंसक स्थिति वो पैदा कर, करने की इजाज़त किसी को भी नहीं दी जा सकती, चाहे वो कोई भी हो। अभी दोस्तों पुलिस को पत्थर मारने में, मारने से, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने से, हिंदू मुस्लिम करने से या कानून को अपने हाथ में लेने से आपको क्या लगता है? आप जिस स्थान, जिस जगह, जिस भी कहीं पे भी, गांव देहा, गांव शहर, जहाँ पे भी आप ऐसा करते हैं, आपको क्या लगता है कि मतलब ये क्या ऐसा क्यों सोच के करते हैं कि आपके नाम पे कुछ ऐसा झंडा लगेगा, आपका नाम पे वहाँ पे मूर्ति बनेगी? दोस्त झंडा तो नहीं लगेगा, लेकिन ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी कोर्ट कचहरी के चक्कर में। आप जिस किसी का भी मोहरा बन रहे हो उसका तो कुछ नहीं होगा, लेकिन आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। और जब तक ये केस चलेगा, लगभग दिन भर वही है ना कि हाँ डेट, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, ऐसा करते करते तीन चार साल पाँच साल जब ऐसा निकल जाएगा तो जो जिसके जो आपके आसपास के लोग रहेंगे उनको भी याद नहीं होगा कि आप ये चार डेली केस पे केस, तारीख पे तारीख जो कर रहे हो क्यों कर रहे हो, किसी को याद नहीं होगा, कोई आपको याद नहीं रखेगा। दोस्त किसी का या मोहरा मत बनो आप। एक बार पुलिस रिकॉर्ड में नाम आ गया तो समझ लो आपको सरकारी नौकरी तो मिलना नहीं है। उस चक्कर में हाँ आप प्रधान क्या बोलते, ग्राम प्रधान, विधायक, नेता बन सकते हो, लेकिन सरकारी नौकरी तो भूल जाने का। और जो भी जमा पूंजी है, खेत बाड़ी है, वो सब क्या होगा कि ये कोर्ट कचहरी के चक्कर में बेचा ख़त्म हो जाएगा। अपने आसपास आपने भी देखा रहेगा बहुत लोगों को, या हमने भी देखा है। अब आप कहेंगे कि साहब क्या गलत के खिलाफ़ आवाज़ उठाना गलत है? ऐसा हम बिल्कुल नहीं कहते हैं। आप गलत के खिलाफ़ आवाज़ उठाइए, अपने व्यक्ति की आज़ादी के लिए लड़िए, लेकिन संविधान के दायरे में। यही तो हमारा जो है हक है। इसी में हमारे गांव देहात, हमारे देश का भला है। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक नए डिस्कशन के साथ। हमारे चैनल मार्कंडे पे विजिट करने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, हार्दिक शुभेच्छा।